Hello students, Welcome back to my channel, Fast Solver मैं आपको इस वीडियो में composite number बताने वाला हूँ बहुत ही असान तरीके से, बहुत ही इजली तरीके समझाने वाला हूँ कि composite number क्या होता है ठीक है, आप इस वीडियो को लास्तक देखिए आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझाने वाला हूँ नमबर क्या होता है ठीक है आई यह चलिई धेखते हैं अब यहाँ पर दखिए हैं कंपोजिट नमबर ए नमबर वेच है मोर-दैन तूर्थेक्टर जींज और उसको मोलते हैं कंपोजिट नमबर ठीक है अब है इहां पर फेक्टर का मतलब क्या है कि factor क्या होता है ठीक है तो आईए चली देखते हैं example हम समझते हैं example तो आप clear समझ में आएगा जैसे मैंने को example लिखा जैसे मैंने लिखा 2 ठीक है पहली बात आप ये देखे कि 2 के कितने factor हो सकते हैं ठीक है factor का मतलब ये है कि 2 जो है किस किस table में आता है या फिर 2 को कौन कौन से number individual कर सकता है ठीक है या 2 को जो जो number individual करेगा वो उसके वो 2 के factor का लाएंगे या फिर 2 जिस जिस के table में आता है वो factor का लाएंगे ठीक है तो 2 के हम कितने factor कर सकते हैं तो 2 को हम क्या है एक तो 2 का factor 1 होगा एक तो 2 का factor 2 खुद होगा क्यों? क्योंकि 2 जो है 1 के भी table में आता है और 2 क्या है? कि 2 जो है अपने खुद के table में आता है ठीक है? तो यहाँ पर देखिए 2 के आप यहाँ पर देखिए 2 को जो है इन 2 numbers के लावा उसके कोई factor नहीं है इस 2 numbers के लावा और इसके factor नहीं हो सकते है क्यों? क्योंकि 2 तो किसी number में आता है नहीं 3 न 4 में 2 के कितने factor है? 2 के सिर्फ 2 ही factor है 1 और 2 तो यह तो composite number नहीं होगा मैंने बोला कि composite number क्या होता है? more than 2 factor जिसके 2 से ज़्यादा factor हो तो आई चलते हैं एक example और लेते हैं जैसे मैंने लिखा 4 ठीक है? मैंने लिखा 4 अब 4 composite number है या नहीं है उसे कैसे पता करेंगे तो पहले हम इसका factor करेंगे factor का मतलब क्या हुआ दोस्तों? कि ये 4 जो है किस-किस number से individual है जो जो number से individual होगा वो सारे number इसके 4 के factor कराएंगे ठीक है? या फिर जिस-जिस के table में 4 आता हो वो सारे इसके factor कराएंगे तो 4 को कौन-कौन number individual कर सकता है एक तो 1 कर सकता है एक 2 कर सकता है ठीक है? एक 4 खुद कर सकता है तो आप यहाँ पर देखिए दोस्तो यहाँ पर देखिए student कि यहाँ पर 4 के कितने factor हो रहे है? यहाँ पर 4 के 3 factor हो रहे है ठीक है? तो more than 2 factor मतलब 2 से ज्यादा factor हो रहे है ठीक है? तो यह जो होंगे यह composite यह composite number होंगे जिसके 2 से ज्यादा factor हो मैंने लिखा six six composite number है या नहीं तो six जो है किस-किस के table में आता है एक तो one के table में आता है एक two के table में आता है एक three के table में आता है ठीक है एक six के table में आता है और इन number के अलावा और six किसी के table में आता है तो जिस-जिस के table में six आता हो ठीक है या फिर जो भी number six को individual कर रहा है वो नमबर फेक्टर का लाएंगे 6 के तो यहाँ पर देखिए 6 को 1 भी डिविजुल कर सकता है 2 भी डिविजुल कर सकता है 3 भी डिविजुल कर सकता है और 6 भी डिविजुल कर सकता है तो यह सारे जो नमबर है यह सारे नमबर 6 को डिविजुल कर सकता है तो ये सारे नमबर क्या होंगे फेक्टर का लाएंगे 6 के तो फेक्टर कितने हो रहे हैं 1,2,3,4 तो ये भी क्या है composite number ठीक है मैंने लिखा 8 लिखा ठीक है अब 8 क्या है अब 8 के कितने फेक्टर होंगे ठीक है बन तो सम्मे को मना आएगा student अब 8 के कितने होंगे 1 होंगे,2 होंगे 4 होंगे एक 8 खुद होगा ठीक है ये 8 के फेक्टर हुए 8 को कौनकों से number डिविजुल कर सकता है एक 1 कर सकता है 2 कर सकता है, एक 4 कर सकता है एक 8 खुद कर सकता है ये सारे number 8 को डिविजुल कर सकता है तो जो जो number 8 को individual कर सकता है वो सारे 8 के factor कर लाएंगे यहाँ पर देखे more than 2 factor मतलब 2 से जादर factor है तो यह composite number कर लाएंगे ठीक है student बहुत इजली तरीके से समझा जाएं student अगर यह आगर आप video आपको अच्छा लगा हो पसंद आया हो तो आप इस video को like, subscribe जरूर करें student